बहरोर कस्वे के पुलिस थाने ने 15 दिन पहले कुंड रोड पर प्रोपर्टी डीलर की ओफिस में की गई फाइरिंग के मामले में गुरुवार को दो फरार आरोपिक गिरफतार किये हैं थाना दिकारी मावीर सिंग शेकावज ने बताय की 13 मार्च को साइकाल के समय कुंड रोड पर काका मार्केट में इसी से एक ओफिस पर तीम बदमाशों ने मिलकर दो फायर किये थे जिनके पीछे निरंतर पुलिस टीम में लगी थी पुलिस टीम ने घटना का मुख्य आरोपि रवी यादो और क्रिशन यादो को सबलपुरा मोहले से ग्रफतार कर लिया है जिनको कल मियाले में पेश किया जाएगा और पुलिस रिमान पर लाया जाएगा ग्रफतार आरोपि उसे अरने वारदाते खुलने की भी संभावना है वही ग्रफतार आरोपि भेरू आप्राधिक परवर्ति का बताया गया है जिसके खिलाप पुलिस टाने में मारपीट और आर्मस एक्ट के कई दर्जन मामले दर्ज है इसके सयोगी भीम वारदातों में संग्रक्षन देता आ रहा है जिसके खिलाप एक मारपीट और एक जान लेवा हमले का मामला भी पुलिस टाने में दर्ज है